कि पश्चिम बंगाल में नफरत की रन नीती और दोकेबाजी की राजनीती नहीं चली अभी तो शुरुआत है यह तो ट्रेलर है पिक्चर बाकी है कि चाईस से शुरू हुई थी सरकार और गाई पे अटक गई और विकास की मौसी दस साल में रास्ते में भटक गई यह बोलते हैं कि गाई हमारी माता है पर मा की रक्षा करना इन्हें नहीं आता है सरकार उनको रिलीव नहीं देती है जो विदेश में जाके मिलकशेक और लाती की चुसकिया लगाते है ये सरकार उनको रिलीव नहीं देती जो आम आदमी दो पैकेट डूत खड़ीदने से पहले दस बार सोचता है अरे उधर वाले बता इसमें बुरा क्या है हवा के चार जोके अगर इधर से भी गुज़र जाए तो अगर भक्त रूट गए तो अराधना नहीं होगी और तीन से तीन सो तीन से दो सो चालिस के आकरे बोलते हैं कि इस बार जो आप चले गए तो दुबारा लोटने की संभावना नहीं होगी ये पहली बार के माने सुदर शुना आप बहुत अच्छी है सर सुनिये आप बीच में मत टोग ना उनको और सलावत देन आप पीछे सीट पर चल जाओ धन्यवाद अधियक्ष महद है आपने मुझे बोलने का मौका दिया मैं जादवपूर लोगसभा शेत्र से पहली बार चुनकर इस सदन में आई हूँ और मैं धन्यवाद देना चाते हूँ मेरी लीडर ममता बैनर जी और अभिशेक बैनर जी का और जादवपूर लोगसभा शेत्र के सारे वोटरों का जिन्होंने मुझे भारी बहुमत से जिताया और इस सदन में बेच के बीजेपी को एक पैगाम देया के पश्चिम बंगार में माने सदक सदन में इननेता को इननेताओं को धन्यवादनी होता और ये संदेश जादवपूल लोगसभा शेत्र के लोगों का जिन्होंने मुझे भारी बहुमत से यहां पे जिता के भेजा और ये पैगाम दिया कि पश्चिम बंगाल में नफरत की रन नीती और दोके बाजी की राजनीती नहीं चलेगी अधिक्ष महादे मैं उम्मीद करूंगी कि आज आप मुझे पूरा बोलने का मौका दे क्योंकि हाली में हुए नीती आयो की जो मीटिंग वही थी वहां पे हमारी मानेने मुख्यमंत्री जो देश की एक मात्र महिला मुख्यमंत्री भी है उनका माइक बीच राह में आफ कर दिया गया था वह बंगाल के वह बंगाल के अरे अभी तर शुरुवात है यह तो ट्रेलर है पिक्चर बाकी है अध्यक्ष मौद है मैं आपसे यह बोलना चाहती हूं कि वह बंगाल के हक के लिए यहां पे सवाल उठाने आई थी वह बंगाल के लोगों की बात रख रहे यहां पे आई थ लेकिन उनका माइक ओफ कर दिया गया आपके माधियम से मैं सदन में उपस्तित वहाँ जो बैठे हैं माने सदश है कोई भी घटना को सब्सक्राइब आपकर दिलेट करेंगे सदन में यही बताना चाहती हूँ कि बंगाल के लोगों का आगे जाके बंगाल की लोग आपके पार्टी की माइक ओफ कर देंगे बस एक शुनाओ बाकी आप देख लीजेगा सर ओल इंडिया त्रिनबूल कॉंग्रेस इस सदन और इस देश का थर्ड लार्जिस्ट ऑपोजिशन पार्टी है और हम आपसे धन्यवाद हम आपको देते कि आपने हमको रेलवे स्वास्त शिक्षा और आज यह पशुपालन जैसे महत्वपून विशे पे चर्चा करने का मौका दिया लेकिन त्रिनबूल कॉंग्रेस आगे जाके देश के हर महत्वपूर मुद्दे पर बात करेगा चाहे वो चीन का अनाइतिक रूप से इस देश में प्रवेश हो या वो साथ सो से उपर आंदोलन जीवी किसानों की मौथ हो अब आपको हश्चेप नहीं करना चाहता लेकिन जिस अनुदानों की मांगों पर चर्चा अब यार तर नीट के घोटाले से लेके जीएस्टी के बोच तक एरपोर्ट की छथ तूट जाने से लेके रेल पटरी से चूट जाने तक ट्रिनमूल कॉंग्रेस के सदस्य हर मामाटी मानूश is the Magra Kata of the governance of West Bengal and our party and I feel truly honored that today I have been given the opportunity to talk on a ministry which is intrinsic to the मामाटी मानूश of the country. हमारे किसान अपनी मवेशी को अपनी फसल को मा की तरप पूचते हैं जिस खेत में वो हल चलाते हैं वो जमीन को नमन करते हैं. इसका जवाब अगर आप देश के किसान से पूचेंगे तो आपको यही बात बोलेंगे किसान से शुरू ही ती सरकार और गाय पे अटक गई और विकास की मौसी दस साल में रास्ते में भतक गई. Sir, exorbitantly high cost of cattle and poultry feed under the mismanagement of this sector by the current government and wholesale fodder inflation hovering between 25% to 28.6% in the last 2-3 years. It is a 9-year high. Sir, किसान कुद क्या खाएंगे? अपने परिवार के लोगों कर चे लाएंगे? अपनी गाय भैस भेर बक्री को क्या खिलाएंगे? Sir, ऐसे ही वारदात होते हैं जहां गड़ीवी से जूचता हुआ एक खिसान उसको अपनी गाय भेर बक्री को बेचने में मजबूर करते हैं. यह बोलते हैं कि गाय हमारी माता है, पर मा की रक्षा करना इन्हें नहीं आता है. अद्यक्ष महुद है, हम सब जानते हैं कि इस मिनिस्ट्री के अंतरगत डेरी भी आता है. और भारत इस पूरी दुनिया में दूत के उत्पादन में नमबर एक है, क्ष्यक्यमकरी श्हें स॥क्ष कर भूर्स synergy. और भाद में कुछ म Aunque सिस्थर ऑ्रसरान चम्याज के थम्हाय है. But since the government has not been able to bridge the gap between demand and supply, it has successfully turned the country from being the largest producer of milk to an importer of milk. In the last ten years due to the stagnation in milk production,Damat य।oth senior the year, the gains of the white revolution has been systematically whitewashed. The dairy farmers are forced to throw buckets of milk on the highway protesting against meagre demol talent for their produce. And the price of milk, on the other hand, has increased by a massive 55% in the past 10 years. It was Rs. 36 per litre in 2014, and now Rs. 56 per litre in 2024. When this government came to power, the first thing the milk-producing companies regulated by it did was to increase the price of milk by Rs. 2 per litre. This was the revenge on the people of India for not providing a majority to the BJP. आम आदमी के दूद, छाच, लस्ती, डही, पनीर पर 5% की GST. क्रीम, कंडेंस्ट मिल्क, मक्खन, घी पर 12% की GST. और अमीरों के हीरों पर सिर्फ देर परसेंट की GST. सरकार उनको रिलीव नहीं देती है, जो विदेश में जाके मिल्कशेक और लाती की चुस्किया लगाते हैं. ये सरकार उनको रिलीव नहीं देती, जो आम आदमी दो पैकेट डूद खरीदने से पहले दस बार सोचता है. सर, बच्पन से हम सुनते आये थे, कि संडे हो या मंडे रोज खाऊ अंडे. इंडिया रंक्स सेकंड इन एक प्रोडक्शन इन वर्ल्ड. और अंडे का फंडा यही है, सर, कि भारत के बच्चों के किस्मत में, महीने में एक अंडा नहीं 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 था. मिदे मील के चलते हफते में अगर एका अंडा मिल भी रहा था, तो कही धर्म के नाम पे, तो कहीं महंगाई के चलते हुसे बंद करने की मांग उठ रही है. सर, more than 50% children under the age of 5 suffer from chronic malnutrition in the country, and roughly 17% children are underweight, and yet most BJP rule states do not serve eggs in midday meal scheme. This is the example of portion kaal in India. सर, अंथ पे आते हैं मच्ची पे, आप लोगो को जयदा पसद नहीं पर हम क्या करें, हम तो माच्चे बाते बंगाली हैं, हमको तो बोलना ही परेगा. And not to forget that 2.8 crore fisher folk are employed directly in catching fish in the country, and millions are employed in the value chain of selling fish and aquaculture. India stands third in the world in the terms of fish production, contributing to 8% of global fish production and ranked second in aquaculture production. The PM talks about blue revolution, but this government has allocated only 0.045% funds out of the total budget for the flagship scheme, Pradhan Mantri Matsya Sampadhyojna. Even after this bigger allocation, they did not utilize 39% of the funds, and in 23-24, they did not utilize 24% of the funds allocated. And sir, the fact remains that 1.5 years of lack of governance in the state has led to endangering of the fish species in India's largest freshwater body in Manipur, the Loktak Lake. Sir, the government has to generate employment opportunities, investment in areas such as exports, post-harvest processing, and import substitution. It has to deal with adversities like overfishing, depleting of fish stocks, pollution, disease outbreak, destruction of habitat, and climate change. Sir, my own parliamentary constituency has assembly constituencies like Baruipur, Shonarpur, Bhangor, which are heavily dependent on these sectors for livelihood. Main crops grown are wheat, rice, vegetable, fruit, oilseed, pulses, cotton and jute, and animal husbandry is practiced mostly by women in the self-help groups in the South Chubish Porvona. They dear wide range of domestic animals, including cattle, poultry, goat, particularly the black Bengal goat and the Pekin duck. And I take extreme pride in saying that in the last five years of the TMC government, the CM Mamata Banerjee has allocated a massive amount of 76,680 crore to agriculture and its allied sectors for their development. The government of West Bengal has achieved remarkable success in implementation of state schemes, namely Bangla Dairy. The state-owned company is providing financial incentive at the rate of Rs. 11.5 per litre of raw milk directly to the bank accounts of primary dairy farmers through milk unions. Bangla Dairy procured 3.55 crore kg milk in 2023, for which Rs. 109 crore was paid to dairy farmers through direct benefit transfer. 47,900 fresh kisan kats have been issued in the last three years for animal husbandry. Up to 30th November 2023, Rs. 393 crore was sanctioned to marginal animal rearers in the rural areas. Bangla Shushubhima scheme, a fully state-funded scheme for crop insurance. Total 1.28 crore farmers were enrolled under the scheme during 23-24. 70,000,000 farmers got claim settlement worth Rs. 247 crore. 76,049 farmers are getting pension amounting to Rs. 1,000 per month under Joy Bangla scheme. So far, Bangla scheme was introduced in 2014 for ensuring remunerative prices for agricultural produce, integrating about 80,000 farmers and procuring about 100 metric tons of perishables daily. The annual turnover of this project is now Rs. 106 crore. 77 new stores have been opened in financial year 23-24. 186 krisak bajars, sub-market yards are running successfully, providing excellent marketing infrastructure for aggregation and ease of marketing. And to be mentioned, that West Bengal is one of the largest coal storage capacities in the country, at more than 87 lakh metric ton with 620 coal storages. New investment of Rs. 239 crore is upcoming in this sector, this year with an employment opportunity for nearly 20,000 people. Now coming to the demands of pending funds from the government of India to West Bengal on animal husbandry and welfare. 50% of the central share, Rs. 12.72 crore for financial year 23-24, being the recurring expenditure for mobile veterinary units spending with the government of India. Government of West Bengal requested for sanctioning an additional 126 MVUs for 24-25. However, it was regretted citing want of funds. The proposed central share of Rs. 49.93 crore for financial year 24-25 for assistance to states for control of animal disease has not yet been released by the government of India. Despite repeated persuasion, Department of Animal Husbandry and Daring has not released the central share of Rs. 10 crore for financial year 24-25 for various ongoing National Livestock Mission schemes, including the project for the establishment of Buck Semen Station in Horinghata. ये तो बस इसी मिनिस्ट्री से बकाया है बंगाया है बंगाल का. अभी दूसरी मिनिस्ट्री प्रक्रे तो पता नहीं कहां पर जाके ये खतम होने वाला है. मैडम मैं बस ये कहना चाहती हूँ कि इस BJP सरकार ने पिछले 10 सालों में इस देश के लिए क्या किया उससे बड़ी तालिका बनेगी कि 10 साल में क्या क्या कर सकते थे पर किया नहीं. 2014 में जो किसान मोदी है तो मुमकिन है सोचके और अच्छे दिन के खुआप देखके बीजेपी को वोट दे रहा था अज 10 साल बाद वो बोलता है कि मोदी है तो नामुमकिन है. शायद अभी वो किसान है भी नहीं. तो इसलिए मैं बोलना चाहती हूँ कि समाय बड़ा महत्वपून होता है अदक्ष महोदय है और बड़ा बलवान. बिंगॉली में हम एक बाद बोलते हैं कि शौमोय गयले साधोन होबेना. इसका मतलब यही है कि अगर समाय चला गया तो साधना नहीं होगी. अगर भक्त रूट गए तो अराधना नहीं होगी. और 303 से 240 के आकरे बोलते हैं कि इस बार जो आप चले गए तो दुबारा खतब करते हैं. थांक यू सो मच.